आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं laddu gopal की एक सत्य घटना, जिसको सुनकर आपके दिल में भी laddu gopal के प्रति श्रद्धा, भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल में न्यू हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। तो ये सत्य घटना है जबलपुर एमपी से, जहाँ पर रागिनी पांडे जी रहती हैं, जो कि laddu gopal की बहुत बड़ी भक्त हैं। और वो laddu gopal की भक्त कैसे बनी, पहले वो लड्डू गो laddu gopal की बिल्कुल सेवा नहीं करती थी। उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि वो laddu gopal की इतनी बड़ी भक्त हो जाएंगी। लेकिन उनके साथ कुछ ऐसा हुआ कि laddu gopal ने उनके साथ कुछ ऐसी कृपा की कि वो उनके बिना अब उनका रहना मुश्किल हो गया है। कैसे ये क्या हुआ कि जब रागिनी जी शादी होके गई, अपनी ससुराल जाती हैं शादी शादी होके, तो हम लोगों के एमपी में ना एक रिवाज है कि जब शादी होती है तो उनके साथ में laddu gopal ज़रूर दिए जाते हैं। तो ऐसा ही हुआ रागिनी जी के साथ में। रागिनी जी की जब शादी हुई, शादी बहुत अच्छे घर से आ, मतलब घर में हुई और इनका मायका पक्ष भी बहुत अच्छा था, सब कुछ बहुत बढ़िया था। और इनकी शादी जहाँ हुई वो लड़का भी बहुत अच्छा था। तो इनके साथ जब laddu gopal गए तो शुरुआत, क्योंकि इन्होंने कभी सेवा की नहीं थी तो इन्होंने शुरू भी नहीं की। फर्स्ट बार ये रह, रह के आ गई, घर आ गई। जब ये घर आती हैं तो इनकी जो दादी थी, दादी करती थी सेवा, और दादी ने ही इनके पापा से बोल के laddu gopal दिलाया था और वहाँ पे दिए भी जाते हैं। तो इनकी दादी ने बोला कि बेटा laddu gopal निकल गए, सेवा होने लगी उनकी। तो रागिनी ने कहा कि नहीं दादी, मुझे तो पता ही नहीं है कि laddu gopal भी आप लोगों ने दिया है, अभी तो मैंने देखा भी नहीं निकले हैं कि नहीं। तो फिर उनकी दादी कहती हैं कि बेटा घर जाना, अपने ससुराल जब जाना तो अपने laddu gopal को निकाल लेना और उनकी बहुत अच्छे से सेवा करना। उनको जैसे बताई, विधि बताई कि उनकी सेवा बहुत भारी सेवा नहीं होती है, उनकी सेवा जो है एक बाल रूप में की जाती है, एक बच्चे के रूप में की जाती है। और फिर उनके साथ तुम जिस भी रिश्ते में बनोगी, मतलब जिस भाव से उनको पूजोगी, laddu gopal भी तुम्हारे ऊपर वैसे ही कृपा करते हैं। चाहे तुम उनको भाई के रूप में सेवा करो, चाहे उनको पुत्र के रूप में सेवा करो, चाहे दोस्त के रूप में सेवा करो या गुरु के रूप में, किसी के रूप में भी सेवा करो, लेकिन उनके साथ कोई रिश्ता ज़रूर बनाना, ऐसे उनको दादी समझा देती है। और भी चीज़ें रागिनी जी जो है वो पूछती हैं कि दादी मतलब कि कैसे भोग लगाना है, क्या करना है। तो फिर उनकी दादी बताती हैं कि इनके भोग में कैसे भी, जिस भी तुम भाव से, जिस भी रिश्ते से उनको पूजो, उस तरीके से उनकी सेवा करना। अगर तुम एक बाल रूप में उनकी सेवा कर रही हो, एक बच्चे के रूप में सेवा कर रही हो, तो एक छोटे से बच्चे के भाव में उनकी सेवा करना कि जैसे टाइम टाइम से हम एक बच्चे को भोजन देते हैं, उनको कुछ ना कुछ खाने को देते हैं, उनको खिलौना लाते हैं, वैसे ही उसी प्रकार से तुम उनकी laddu gopal की सेवा करना। तो वो कह देती हैं रानी रागिनी जी कि हाँ दादी मैं ऐसे ही सेवा करूँगी। अब कुछ दिन रहने के बाद फिर अब जब ये ससुराल आ जाती हैं तो
जब ये मंदिर में जाके देखती हैं तो वहाँ सारे भगवान रखे हुए थे, लेकिन laddu gopal नहीं रखे हुए थे। तो ये अपनी सासू माँ से पूछती हैं कि माँ आप laddu gopal की सेवा नहीं करते हो? तो बोले कि बेटा मैं laddu gopal की सेवा नहीं करती हूँ क्योंकि उनकी सेवा बहुत कठिन है, इसी वजह से कि कहीं मेरे से कोई गलती ना हो जाए, उनकी सेवा में कोई चूक ना हो जाए, इस वजह से मुझे उनकी सेवा करने में थोड़ी सा आ, मतलब वो लग रहा है कि कहीं कोई गलती ना हो जाए कुछ, क्योंकि मैंने बहुत सुना है कि laddu gopal की सेवा बहुत कठिन होती है, उनमें नियम धियम बहुत ध्यान रखा जाता है और क्या पता घर में उस नियम धियम को कोई मानता है नहीं मानता, क्योंकि घर में सब लोग लहसुन प्याज सबका भोग भी लगता है, सब कुछ होता है। तो उनके घर मतलब जिसके घर में भी laddu gopal है, मैंने देखा है, मैंने सुना भी है कि उनके घर में लहसुन प्याज बिल्कुल भी बनता नहीं है, उसका भोग नहीं लगता और laddu gopal की सेवा में दोनों टाइम तीनों टाइम भोग लगाना बहुत ज़रूरी है। तो वो कहती हैं कि हाँ माँ ये बात तो है, लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं है कि जिसके घर में लहसुन प्याज बनती है वो laddu gopal को नहीं रख सकती, वो भी बहुत ही आसानी से रख सकते हैं। बस laddu gopal की सेवा भाव के साथ साथ उनमें हाँ ये ज़रूरी है कि उनके साथ सात्विक रहो, सात्विक भोजन का भोग लगाओ, लेकिन हम ऐसा भी तो कर सकते हैं कि अगर जो लहसुन प्याज खा रहा है उसको खाने दीजिए, लेकिन जो सेवा कर रहा है या फिर जो भोग हम लगा रहे हैं laddu gopal का वो सात्विक लगा दें। तो भगवान कभी ऐसा नहीं कहते कि जिसके घर में laddu gopal, जिसके घर में प्याज लहसुन बन रहा है उसके घर में laddu gopal नहीं रह सकते, बिल्कुल रह सकते हैं माँ। बस जो सेवा कर रहा है और जिस चीज़ का हम भोग लगा रहे हैं उसका ध्यान रखा जाता है, उन बातों का ध्यान रख के हमें भोग लगाया जाता है कि हम लहसुन प्याज खा के भगवान की सेवा ना करें और ना ही हम लहसुन प्याज का या और भी चीज़ों का भोग लगाएँ जो कि सात्विक ना हो। तो इन सब बातों का बस ध्यान रखते हैं और बाकी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जिस घर में लहसुन प्याज है वो laddu gopal को नहीं रह सकते, बस कुछ बातों का ध्यान रखा जाता है। तो माँ मेरे घर से जो आए हैं laddu gopal, मैं उनकी सेवा करती हूँ और मैं अब उनको निकाल लेती हूँ और उनकी सेवा करूँगी। तो उनकी से उनकी जो सास होती हैं वो भी कह देती हैं कि ठीक है बेटा, अगर तू कर सके तो इन सब नियम धियम को अगर ध्यान में रख के कर सके laddu gopal की सेवा तो कर ले, मैं मना नहीं कर रही हूँ। उनकी सास जो थी बहुत अच्छी थी, समझदार थी और यही बात होती है जो अगर सास और बहू का रिश्ता बहुत अच्छा है ना तो उसके घर में कभी कलह नहीं होती है, कभी लड़ाई झगड़े नहीं होती, क्योंकि अधिकतर जो लड़ाई की शुरुआत है, जो लड़ाई झगड़े होते हैं।
वो दोनों के मन मुटाव की वजह से ही होते हैं। और अगर हमारी सास और बहू का रिश्ता बहुत अच्छा है तो घर में कभी लड़ाई नहीं होती। एक दूसरे को अगर समझने वाले, एक दूसरे का सम्मान करने वाले, एक दूसरे की भावनाओं को समझने वाले अगर हैं तो उस घर में कभी लड़ाई झगड़ा नहीं हो सकते। वो घर हमेशा खुशियों से भरा रहता है। बस एक दूसरे की भावनाओं को समझना चाहिए और समझदारी से काम लेना चाहिए। सास को भी बहू को एक बेटी के समान समझना चाहिए और बेटी को भी सास को एक माँ के समान समझना चाहिए, क्योंकि बेटियाँ भी जो बहुएँ होती हैं वो भी अपने घर परिवार छोड़ के अपने ससुराल आती हैं, तो उसका भी अगर सम्मान, उसको भी अगर सम्मान मिलेगा, उसको भी अगर प्यार मिलेगा तो फिर वो क्यों लड़ाई झगड़ा करेगी, है ना। ऐसे ही सास के साथ भी है कि अगर सास भी ऐसे ही बहू के साथ है, अगर बहू सास को अच्छे से मानेगी, उसका सम्मान करेगी, उसको अपने माँ के जैसे मानेगी, तो फिर सास भी क्यों लड़ेगी। तो दोनों कुल मिला के दोनों यही है कि दोनों में बॉन्डिंग होनी चाहिए, दोनों समझदार होना चाहिए और एक दूसरे की भावनाओं का ख्याल रखना चाहिए, तो कभी लड़ाई नहीं होती। जैसे कि रागिनी और रागिनी की सास हैं, बहुत ही अच्छी हैं, बहुत ही समझदार है। मतलब जो लोग हैं ना वो कहते भी हैं कि हाँ रिश्ता हो तो ऐसा हो। बहुत अच्छे से दोनों हिल मिल के एक दूसरे के बहुत ख्याल रखती हैं, एक दूसरे की कभी तबीयत ख़राब है कभी कुछ है तो बहुत अच्छे से वो करती हैं। सास भी रागिनी को एक बेटी के जैसे ही मानती हैं। तो अब क्या होता है कि बहुत अच्छे से सब चल रहा था laddu gopal की कृपा से। laddu gopal की सेवा रागिनी बहुत अच्छे से करने लगी थी। रागिनी के साथ साथ सासू माँ भी laddu gopal की सेवा करने लगी थी। लेकिन एक दिन क्या होता है कि रागिनी को जाना होता है, मतलब कुछ दिन हो चुके थे। देखो मायके में या ससुराल में रहते रहते भी ना लड़की कुछ दिन के बाद लगता है कि भाई त्योहारों में लगता है लड़कियों को, मतलब बहुओं को कि अब हम अपने मायके हो आएँ, तो वो भी मायके गई हुई थी। और अचानक क्या ऐसा हो जाता है कि जो सासू माँ है उनकी मायके में भी कुछ ऐसा हो जाता है कि उनको भी जाना पड़ जाता है। कहाँ जाना पड़ जाता है उनको भी अपने मायके, मतलब दोनों सास बहू दोनों अपने मायके, ये तो खुशी खुशी गई लेकिन सास को मजबूरी में जाना हो जाता है। तो अब इनकी तो laddu gopal की सेवा थी, इनको जो laddu gopal की सेवा करते हैं तो उनका तो भोग और नियम तो है भाई, सुबह शाम की सेवा तो ज़रूरी होती है उनकी। तो अब ये कहती हैं, रागिनी जी कहती हैं कि माँ आप भी, क्योंकि इनको गए हुए कुछ दिन हो गए थे, फिर इनका नंबर लग जाता है इनकी सासू माँ का। तो अब सास कहती है कि रागिनी मैं भी जा रही हूँ, अब लड्डू laddu gopal की सेवा कौन करेगा।
तो वो कहती हैं, सासू माँ कहती हैं कि कोई बात नहीं, यहाँ पे एक आंटी है, मतलब उनकी सहेली, मेरी सहेली है, तो मैं उनको दे दूँगी तुम्हारे laddu gopal, तो वो कुछ दिन सेवा कर लेंगी, ऐसी दिक्कत नहीं होगी, उनका भोग वोग सब लगाएंगी, क्योंकि वो भी अपने laddu gopal की सेवा तो करती ही हैं, मैंने देखा है उनके घर में laddu gopal है, लेकिन उनकी सासू माँ को ये नहीं पता था कि वो laddu gopal की सेवा कैसे करती हैं। अब ये रागनी जी तो बहुत अच्छे से करती थी, सुबह बढ़िया जो नाश्ता बनता था उसका भोग लगाकर, जिस दिन लहसुन प्याज बना है, मतलब पोहा बना है उसमें प्याज पड़ी है, उपमा कुछ भी ऐसा बना है जिसमें प्याज पड़ी है, तो उसका laddu gopal को भोग नहीं लगता था। लेकिन और भी चीज़, किसी दिन हलवा बना दी नाश्ते में, कभी दोपहर में जो भी भोजन बन रहा है बिना अगर लहसुन प्याज का बन रहा है तो उसका भोग लगा रही है, नहीं तो वो laddu gopal के लिए ज़रूर कुछ ना कुछ बना देती थी। छोटे से तो हमारे laddu gopal हैं, बहुत ज़्यादा तो लगता भी नहीं है उनको, तो ऐसे करके वो बना देती थी। लेकिन उनके laddu gopal भोजन ज़रूर करते थे, सुबह नाश्ता, दोपहर में भोजन और रात में दूध में कुछ भी फल फूल ऐसे का भोग लगता था। तो ऐसे होती थी रागनी जी के laddu gopal की सेवा। लेकिन अब मजबूरी ये हो गई कि रागनी जी मायके आ गई, सासू माँ भी अपनी मायके चली गई, तबीयत ख़राब जो भी कारण रहा हो, कुछ प्रॉब्लम थी उनके वहाँ पे मायके में। तो अब क्या होता है, सासू माँ अपनी सहेली को दे देती हैं laddu gopal, पूछ लेती हैं पहले कि तुम सेवा कर, अपने घर में तो laddu gopal रखी हो, तो कुछ दिन के लिए, दो चार दिन के लिए मेरे laddu gopal भी रख लो जब तक हम लोग आते नहीं हैं। तो वो कहती हैं कि हाँ मेरे घर में तो रखे ही हैं, इनको भी नहला देंगे, इनको भी मतलब साथ में कर देंगे पूजा। तो वो दे देती हैं सासू माँ इनकी अपनी फ्रेंड को दे जाती हैं मतलब। अब दिए हुए, अब ये भी सासू माँ भी नहीं आ पाती और रागनी भी नहीं आ पाती, दिए हुए इनको हो जाते हैं हफ्ते भर। अब हफ्ते भर में इनकी जो laddu gopal हैं वो तो भूख से तड़प गए। तड़प कैसे गए कि ये तो आ, सब कुछ खाने पीने वाले laddu gopal थे, लेकिन जब वो कहीं पड़ोस में चले जाते हैं और उनके पास जहाँ वो जाते हैं, उनकी जो वो थी आंटी थी, वो अपने laddu gopal को किसका भोग किसका भोग लगाती थी, सुबह नहलाती धुलाती सब कुछ पूजा पाठ सब कुछ अच्छे से करती थी, लेकिन भोग के नाम पे क्या रखता रखती थी, सिर्फ बतासे, दो चार बतासे रख देती और उसी का भोग laddu gopal को लगता था। तो जो laddu gopal बतासे ही खा रहे हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो laddu gopal पूरा खाना खा रहे हैं शुरू से उनको तो दिक्कत होगी, उनका उनके साथ तो उनका भाव जुड़ा हुआ है, वो तो भूखे रह नहीं सकते। और हमारे laddu gopal तो बड़े खाने वाले हैं, उनको मेवा मिष्ठान, उनको तो कुछ ना कुछ थोड़ी थोड़ी टाइम में खाने को चाहिए होता है। लेकिन अब क्या करें, अब वो कैसे बताएं अपने हाँ, मतलब अपने भक्तों को, रागनी जी को या उनकी सासू माँ को कि मुझे भूख लगी है। अब एक दिन क्या होता है कि रागनी जी दो चार दिन ही बसते हैं, बस आने वाली ही होती हैं वापस, कि एक दिन इनको वही चीज़ वैसे ही, क्योंकि देखो laddu gopal जो होते हैं ना वो संकेत के माध्यम से बताते हैं, कोई ऐसा नहीं होता कि वो प्रकट होके आपको बता देंगे, वो संकेत करते हैं, वो वही संकेत होते हैं जो कि हमें समझने पड़ते हैं। तो एक दिन ये रागनी जी सो रही थी और उसी दिन, मतलब जब आने के कुछ दिन पहले, और उस दिन उनको सपने में अजी नींद ही नहीं आ रही थी, मतलब बहुत टाइम हो गया, वो मतलब उनको खुद ऐसा लग रहा था कि आज मुझे नींद क्यों नहीं आ रही है। और जैसे तैसे उनको नींद लगी, क्योंकि वहाँ वो laddu gopal परेशान थे तो ये भी परेशान हो रही थी। वही कहते हैं ना कि जब हमारा रिश्ता जुड़ जाता है किसी भी इंसान से, भगवान से, तो हमें उनके मतलब सुख दुख का अनुभव होने लगता है। ऐसे होता है ना कि जब हम किसी से मतलब कनेक्ट होता है रिश्ता, जैसे मायके में भी अगर कुछ हो या कि किसी के साथ भी हमारा रिश्ता जुड़ा हो और अगर उसको कुछ तकलीफ़ है तो हमें अंदर से ऐसी बेचैनी सी होने लगती है कि भाई उसको ज़रूर कुछ प्रॉब्लम है, उसकी याद आएगी, अगर कुछ भी ऐसा होगा तो हम ज़रूर उसको फ़ोन करके पूछेंगे कैसे भी, और, और वो बात सही निकलती है कि हाँ हाँ उसको कुछ प्रॉब्लम थी। ऐसे ही भगवान और भक्त का भी रिश्ता होता है, उन दोनों का भी संबंध ऐसे ही होता है। तो जब यहाँ laddu gopal इनके भूखे रहते तो एक दिन रागनी को सपना आया, सपने में वो बड़े भूखे बड़े दुखी से दिखे और वही laddu gopal उनके जो छोटे से प्यारे से हैं, ऐसा लगा कि जैसे वो कितने दुखी हों। तो उनको लगा आ, सपने में ऐसे देखी तो सुबह बताई कि माँ आज मुझे मतलब अपने मायके में कि मुझे आज मेरे laddu gopal दिख रहे हैं, लेकिन उनका वो वाला चेहरा नहीं दिखा जो मेरे साथ मतलब वो खिलखिलाता सा मुस्कुराते हुए laddu gopal रहते, आज मुझे वो बड़े दुखी दुखी से लगे, ऐसे लग रहा है। तो उनकी माँ ने बोला कि हाँ हो सकता है कि इतने दिन हो गए हैं तुमको आए हुए। फिर वो दादी से भी बताई कि दादी आज मुझे ऐसे laddu gopal दिखे, तो वो दादी ने भी कहा कि हो सकता है तेरी याद कर रहे हो ऐसे करके, क्योंकि भगवान तो है, इनका रिश्ता तो जुड़ा हुआ है, तू भी उनको उनके साथ एक बाल रूप में सेवा कर रही है तो भाई रिश्ता तो है, उन, वो उनको भी याद आ रही होगी, हो सकता है। अब दूसरा दिन होता है, ये बात हो जाती है। अब दूसरा दिन होता है, दूसरे दिन फिर <clears throat> जब ये सोती हैं आधी रात होती है और फिर अब तो ऐसा सपना आया कि ये बे-, बेचैन हो जाती हैं, परेशान हो जाती हैं। उसमें क्या दिखा, एक बच्चा है जो कि बहुत रो रहा है और ऐसे
मतलब इतने बड़े बड़े उसके आंसू गिर रहे हैं और वो ऐसे कह रहा है, ऐसे मतलब उनको ऐसे लग रहा है कि जैसे ये कितना भूखा बच्चा हो और भूख की वजह से तड़प रहा हो। और सोचो ना जो सुबह दोपहर शाम को जो बच्चा खाना खाने वाला है उसको और कोई इतना सा बस रख दे, चाहे दूध रख दे, बतासे रख दे, उसका कैसे पेट भरेगा। यही हाल तो उनके laddu gopal के साथ थी। अब ये तो परेशान हो जाती है कि कौन बच्चा है जो मुझे कभी ऐसे laddu gopal दिखते हैं, कभी बच्चे दिखते हैं, तो ये है क्या। फिर वो दादी से बताती हैं कि दादी आज मुझे देखो, उस दिन मुझे laddu gopal दिखे, आज मुझे ऐसा बच्चा बड़ा दुखी सा, बड़ा रोता हुआ, बड़ा भूखा सा ऐसे बच्चा दिख रहा है, ये क्या हो रहा है मेरे साथ। तो वो दादी जो थी, दादी तो laddu gopal की सेवा करती थी, उनको तो ये सब अनुभव थे थोड़ी बहुत इतने वर्षों से, क्योंकि वो laddu gopal जो हैं वो संकेत के माध्यम से ही हमें अनुभूति कराते हैं। तो उन्होंने कहा कि एक बात, एक काम कर कि तू <clears throat> पूछ ले अपनी जहाँ भी laddu gopal हैं, पूछ लो उनसे एक बार कि उनकी सेवा कैसे कर रही हैं, क्या कर रही हैं। तो ये जो रागनी जी हैं, रागनी जी अपनी सासू माँ को फ़ोन करती हैं, सारी बात बताती हैं। फिर जो सासू माँ है वो उनसे पूछती हैं कि laddu gopal की सेवा कर तो रही हो ना, तो वो बोलती हैं भाई वो उनकी भी कोई गलती नहीं, क्योंकि वो हमेशा से अपने laddu gopal की ऐसे ही सेवा की है। सुबह नहला धुला के बिठा दी और बतासे का भोग लगा दिया, जो भी उनके घर में चिरौंजी, बतासे, दूध जो भी है बस वही भोग लगाती, और कोई वो नहीं कि उनके घर में खाने का भोग नहीं लगता था। तो उनकी भी कोई गलती नहीं है, लेकिन गलती ये हो गई कि ये खाने वाले और इन्होंने कुछ बताया नहीं कि हमारे laddu gopal ऐसे भोग लगाते हैं। उनकी भी कोई गलती नहीं, क्योंकि उनको भी नहीं पता था कि ये कैसे रखती हैं अपने laddu gopal को। कुल मिला के भगवान ने संकेत दिया। अब ये इन्होंने पूछा और उन्होंने फिर सब कुछ पूछा तो उन्होंने बता दिया कि हाँ जैसे मैं आ, मतलब सुबह मैं भगवान को नहला के और बतासे का भोग रख देती हूँ। जब ये बताया बतासे का भोग लगा देती हूँ तो उनकी सासू माँ को भी बहुत वो लगी, क्योंकि इनके laddu gopal तो खाते थे। फिर सासू माँ ने अपनी बहू रागनी से बताया और रागनी जब ये बात सुनती है तो उसके तो मतलब वो बहुत दुखी हो जाती है और उसको फिर ये सब बात तो मतलब दोनों दिन के सपने से उसको पता चल जाता है कि ये और कोई बच्चा नहीं, मेरे laddu gopal ही हैं जो कि इतने दिन हो गए मुझे आए हुए और वो जब से उनके घर हैं हफ्ते हो गए और वो बतासे का भोग लगा के बतासे खा खा के भूखे, मतलब इतने से बतासे में उनका क्या पेट भर रहा होगा। और वो इस वजह से मुझे सपने के माध्यम से मुझे संकेत दे रहे हैं। और अभी उनको दो चार दिन रुकना था, लेकिन वो उसी दिन अपने ससुराल आ जाती हैं। ससुराल आके laddu gopal को लेती हैं और माफ़ी मांगती हैं कि laddu gopal अब हमें माफ़ कर दो, हम आपके कभी ऐसे छोड़ के नहीं जाएंगे, दो में से एक रहेंगे या कि कुछ ना कुछ ऐसे प्रबंध करके जाएंगे, आपको भूखा बिल्कुल नहीं रखेंगे। तो ऐसे होते हैं हमारे laddu gopal की किसी न किसी माध्यम से संकेत करते ही हैं, बताते हैं।